हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 4 दिसंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2078 मास चल रहा है मार्गशीर्ष का, तिथि कृष्ण पक्ष की अमावस्या की तिथि है, शनिवार का दिन है। नक्षत्र अनुराधा, योग है सुकर्मा और कर्ण है नाग। अगर व्रत पर्व और त्यौहार की बात करते हैं तो अमावस्या की तिथि तो है ही है, गौरी तपोव्रत आज पड़ रहा है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक धन लाभ के योग बनेंगे और रुका हुआ कार्य आज आपका सिद्ध हो सकता है। ओम वाणी प्रदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की अनदेखी करने से आप बचिए। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, या नहीं तो पर, प, आपके परिवार में, अपने कुटुंब में बहुत भयंकर आज कलह क्लेश, लड़ाई झगड़े की स्थिति दिखती है। कार्यक्षेत्र की अगर बात करते हैं तो भागदौड़ के बावजूद आपको काम में आज जैसी सफलता आप चाहते थे, जो काम बनाना चाहते थे, वो नहीं मिल पाएगी। ओम वागीशाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य की गुप्त बात आप हर किसी से चर्चा न करें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए भागदौड़ करने से शारीरिक और मानसिक रूप से थकान का अनुभव होगा। क्रोध आज आपको बहुत आएगा। ओम वरदाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी न होने दें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा, धन लाभ की स्थिति बनेगी। ओम लंबोदराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करिए और किसी का दिल दुखाने से आपको बचना होगा। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए शारीरिक और मानसिक रूप से थकान का अनुभव करेंगे। स्वास्थ्य आज खराब हो सकता है। ओम रमाचिरताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। भाई बंधु के साथ वाद विवाद करने से आपको बचना चाहिए। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आकस्मिक धन लाभ की संभावना बनती है। कार्य विस्तार की योजनाएं बना सकते हैं। कारोबार अच्छा चलेगा। धन लाभ की स्थिति आपके लिए बन रही है। ओम मूषक वाहनाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। निवेश से आपको बचना चाहिए। तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में काम की अधिकता रहेगी और दिन भागदौड़ में बीतेगा। ओम मुनि स्तुत्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। गरीब व्यक्ति का अनादर अपमान करने से आपको बचना चाहिए। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कारोबार अच्छा चलेगा और कार्य में सफलता मिलने से धन लाभ की स्थिति बनेगी। ओम माइने नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। क्रोध करने से आपको बचना होगा। <clears throat> धनु राशि, धनु राशि वाले जातक लोगों के लिए उच्च अधिकारी आपके काम से प्रसन्न होंगे। प्रॉपर्टी में निवेश आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगा। ओम विभूदेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी का दिल दुखाने से आपको बचना होगा। मकर राशि, मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए आध्यात्मिकता और आर्थिक कार्यों के प्रति आपका रुझान आज बढ़ेगा। ओम विनायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और बड़े वादे, बड़े कमिटमेंट करने से आपको बचना चाहिए।
कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए अनावश्यक खर्च की अधिकता रहेगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति आज बहुत ज़्यादा डावाडोल हो सकती है। वैसे तो व्यापार में लाभ की स्थिति बनती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप लाभ की उम्मीद करके बड़े खर्चे करने लग जाएं। ओम विधये नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। निर्णय लेने में आप जल्दीबाजी न दिखाएं। मीन राशि, मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगी। ओम विघ्न राजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करिए और पार्टनर से झगड़ा आप किसी भी स्थिति में मत बढ़ाइए। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना कि ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा भाग्यशाली बनने के 10 बहुत ही सरल, बहुत ही करिश्माई उपाय। बहुत ध्यान से इन उपायों को सुनिएगा और जीवन में अगर आप अमल में लाएंगे, इनको प्रयोग में लाएंगे, जीवन में आत्मसात करेंगे तो आपको फायदा निश्चित ही होगा। <clears throat> पहला उपाय यह कि प्रातःकाल सूर्य के सम्मुख बैठ करके एकांत में भगवत भजन या मंत्र, किसी भी मंत्र का जाप कर सकते हैं, अपने गुरु मंत्र का जाप करें या भजन करें, तो इससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। दूसरा उपाय यह है कि यथाशक्ति कुछ ना कुछ गरीबों को दान देते रहना चाहिए, इससे बहुत अच्छा आपका कल्याण होता है। जीवन में आ रही जो भी बाधाएं होती हैं उनसे आपको मुक्ति मिलती है। सेवा के बाद यश प्राप्ति की भावना आपको नहीं रखनी चाहिए। आप किसी की सेवा करते हैं, किसी को दान पुण्य करते हैं तो उसकी चारों तरफ चर्चा हो, यश की प्राप्ति हो, ऐसी आपको भाव उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। चौथा उपाय यह है कि अभक्ष्य वस्तुओं को कभी भोजन नहीं करना चाहिए, कभी ग्रहण नहीं करना चाहिए। पांचवा उपाय यह है कि प्रत्येक प्राणी के साथ यथाशक्ति दया, स्नेह और सेवा की भावना रखनी चाहिए। छठा उपाय यह कि रविवार और मंगलवार को कर्ज लेना नहीं चाहिए। अगर लेना पड़ जाए तो बुधवार की स्थिति तिथि जो है, बुधवार का दिन इसके लिए ठीक होता है। आप बुधवार को कर्ज लेंगे तो समय से आप उसको लौटा देंगे। रवि और मंगल को लेंगे तो फिर कर्ज बढ़ता चला जाएगा, चुकाने की स्थिति नहीं बनेगी। सातवां उपाय यह कि मंगलवार को कर्ज चुकाना चाहिए तथा यह भी ध्यान रखें कि संक्रांति हो और अगर वृद्धि योग हो रहा हो और अथवा हस्त नक्षत्र हो, तब ऐसी स्थिति, ऐसे योग में भी कर्ज नहीं लेना चाहिए। फिर वो कर्ज उतारा नहीं जाता, वो दिन दुगना रात चौगुना फिर बढ़ता चला जाता है। <clears throat> आठवां उपाय यह कि नियमित रूप से घर की पहली रोटी गाय को तथा अंतिम रोटी कुत्ते के लिए निकालनी चाहिए तथा घर में रिद्धि सिद्धि का आगमन इस उपाय से, भाग्योदय इस उपाय से होने लगता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए ये नियम आपको जरूर बनाना चाहिए कि घर में बनने वाली पहली और आखिरी रोटी आप जरूर निकालें। <clears throat> नौवां उपाय यह है कि पितृदोष से मुक्ति के लिए नित्य महागायत्री मंत्र के नियमित साधना आपको जाप उसका करना चाहिए तथा रामेश्वर धाम की यात्रा करके वहां पूजन अगर करेंगे तो पितृदोषों से आपको मुक्ति मिल जाती है।
दसवां उपाय यह कि शुक्रवार को आप नाखून काट सकते हैं, गुरुवार को आपको नाखून काटने से बचना चाहिए। शास्त्रों में कहते हैं कि मंगलवार, गुरुवार और शनिवार ये तीन दिन जो है नाखून काटने से बचना चाहिए। इसके अलावा सोमवार, बुधवार, शुक्रवार आप काट सकते हैं। <clears throat> संडे भी, रविवार भी उसमें आता है, उसमें भी आप काट सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभव। नमो नारायण।
हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएं, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद। तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।